रविंद्र कोशिक नाम तो सुना होगा सकल बदलने में माहिर रविंद्र कोशिक उर्फ नभी एहमद साकीर नहीं सुना तो चलो हम सुनाते हैं स्री गंगानगर में एक हिंदू पंडित के गर पेदा हुआ भारत का ब्लेक टाइगर जिसका नाम रखा गया रविंद्र रविंद्र नाटक एक्टिंग करने का बड़ा सोकीन था उसको रूप बदलकर बेहरूपिया बनने में महारत हासिल थी पर इस होनहार कलाकार की किस्मत भी भगवान ने कुछ अलग ही लिक रखी थी वह यूँ कि रविंद्र की एक्टिंग देखकर लखनव के एक्षेठ ने रविंद्र को लखनव बुलाया जहां उन्होंने देश प्रेम का रोल अदा किया उस किरदार में रविंद्र बारतिय सेनिक बने थी जो चीन में पकड़े गए और एक केदी के दर्द को एक्टिंग के जरिये बता रहे थी लोगों को ये एक्टिंग बिल्कुल सच की तरह लग रही थी उसी बीड में एक रो का अधिकारी ये नाटक देख रहा था उसने रविंद्र को कहा मेरे लिए काम करोगे उसने रविंद्र को काम तो नहीं बताया पर इतना कहा कि बेहरूपिया बन कर मुसल्मान की एक्टिंग करनी पड़ेगी रविंद्र ने कहा क्यों नही रविंद्र के हामी बरने के बाद रोध वरा उसे एक गुप्त इस्थान पर ले जाया गया फिर रविंद्र की दो सालों तक ट्रेनिंग चली और यह भी देखा गया कि रविंद्र में देश प्रेम और धर्म के पड़ती कितनी आस्ता है ऐसा इसलिए किया जाता है कि कहीं मुस्लिम देश में कोई एजेंट पकड़ा जाए तो वो किस हद तक मुँँ खोल सकता है रविंद्र हर परिक्सा में पास हुआ रविंद्र ने रो के अधिकारियों को खुश कर दिया था आखिर में रविंद्र के इम्तिहान का दिन आही गया रो के एक बड़े अधिकारी ने रविंद्र को बोला पाकिस्तान जाओगे रविंद्र ने कहा हाँ जेसा आपका आदिस रो एजेंट ने कहा तुम जासूस बनके पाकिस्तान जाओगी मर गए तो तुम जानो और तुमारा काम पकड़े गए तो हम आपके हैं कौन वाली बात होगी मतलब हम तुम्हें पेचानेंगे नहीं रविंद्र ने कहा मुझे खुद पर पूरा बोरोसा है कोई मेरी रूप बदलने की कला को आज तक नहीं पकड़ पाया इतना ही रोके अधिकारियों को सुनना था फिर रविंद्र का बकाईदा खतना भी करवाया गया उसको हर दिन पांच बार मुसलिम की तरह नमाज पढ़ने की ट्रेनिंग दी गई उसको पूरा मुसलमान बनाय गया उसको उर्दु सिखाई गई उसको कुछ दिन मुसलमानों के साथ भी रखा गया उसको कहा गया कि इस बारे में किसी को मत बताना यहां तक कि अपने गर में अपनी मा को भी मत बताना और तुमारे गर में तुमारे काम के बदले पेसे हम पहुचा दिया करेंगी तो रविंद्र ने अपने गर पर यही बताया कि उसकी दुबई में नोकरी लग गई और वह दुबई में रहकर ही कमाएगा और उनके पास पेसे बेजा करेगा परिवार ने राजी खुसी उसको विदा कर दिया फिर उसको सेना दोरा बारतिय सीमा पार करवा कर पाकिस्तान बेज दिया गया जहां रविंद्र को अब अपनी पूरी जिंदगी बितानी थी रविंद्र ने पाकिस्तान जाकर सबसे पहले अपना सिनाक्ती कार्ड बनवाया और कराची के एक कोलेज में LLB की डिग्री ले ली फिर एक दिन रविंद्र ने अकबार में पाकिस्तानी सेना बर्ती का इस्तिहार देखा रविंद्र ने मोके का फाइदा उठाते हुए फोम बर दिया और भगवान की दया से उसमें वह सफल हो गई और इस तरह रविंद्र पाक आर्मी में एक सिपाही बन गए थी कहा जाता है कि रविंद्र उर्फ नभी एहमद साकिर ने पाकिस्तानी सेना को अपने काम से इतना खुस कर दिया था कि सेना में वह मेजर के पद तक पहुँच गए थी पाकिस्तान में मेजर का पद काफी ओहदा रखता है और अंत में उन्होंने अपने सीनियर अधिकारी जखिबर सेख की बेटी फातीमा से सादी कर ली फातिमा से रविंद्र दिल से प्यार करते थे पर रविंद्र ने फातिमा को कभी नहीं बताया कि वो उसके देश की जासुसी कर रहा है और वो एक भारतिय हिंदू है और मुसल्मान बनके उससे सादी की सादी करना रो में बेहद जरूरी है क्यूंकि कभी किसी को यह सक नहीं होगा कि यह व्यक्तिव विदिसी है क्यूंकि साधी के बाद उसके रिष्टेदार पाकिस्तान में भी हो जाएंगे तो ऐसा ही रविंद्र ने भी किया वो भारत को कई महत्वपूर्ण सूचनाय पाकिस्तान से लगातार बेज रहा था इधर रोके अधिकारी खुस उधर पाकिस्तान में पाकिस्तानी सेना उसके काम से खुस सब बढ़िया चल रहा था पर ततकालीन भारत सरकार से एक बहुत बढ़ी चूक हो गई हुआ यूँ कि कॉंग्रेस की सरकार चाहती थी कि रविंदर की सहाईता के लिए एक और आदमी पाकिस्तान बेजा जाए रविंदर से जब इसके बारे में पूछा गया तो रविंदर ने कहा मुझे किसी की जरुरत नहीं है मैं अकेला ही काम कर लूँगा पर ततकालीन बारस सरकार के दबाव में रविंदर को हामी बरनी पड़ी फिर एकोरो के एजेंट को रविंदर की मदद के लिए पाकिस्तान रवाना कर दिया गया उस एजेंट ने भारत बोर्डर तो पार कर लिया पर सीमा पार रुख गया एक होटल पर चाई पीने जहां कुछ पाकिस्तानी सेनिक पहले से बेठे थे उन सेनिकों को इस एजेंट की बोलचाल से उस पर सक हो गया सेनिकों ने उस एजेंट को पकड़ लिया और उससे पूछा कि कौन हो तुम इस पर उस अंट्रेंड मुर्क एजेंट ने बोला भारस से आया हूँ मेरे दोस्त से मिलने पर दोस्तों समय ही खराब था उन में से एक ने कहा बता कौन है तेरा दोस्त नहीं तो गोली से उड़ा दूँगा इतना सुनते ही वहर रो का एजेंट सुरू हो गया बोला कि मैं रो का एजेंट हूँ यहां पहले से मोजुद रो के एजेंट की मदद करने आया हूँ जो आपकी सेना में मेजर है जिसने आपके देश में हिंदू होते हुए भी मुस्लिम लड़की से सादी की यह सब उसने बोल दिया पाकिस्तानी सेनिक एकदम हक्का बक्का रह गए सेना के एक सेनिक ने कहा तुम उससे कहा पर मिलने वाले थे उससे उसी प्लान के मुताबिक मिलो पर उसे सक नहीं होना चाहिए प्लान के मुताबिक सुभा उसने रविंद्र को जिन्ना उध्यान में बुलाया रविंद्र समाई पर पहुच गए दोनोंने हाथ मिलाया और चाई ओडर की ही थी कि पहले से ताक में बेठे पाक सेनिकों ने रविंद्र को दबोच लिया कहा जाता है कि रविंद्र को उस एजेंट पर इतना गुस्सा आया कि रविंद्र ने उसको वही पर पीटना शुरू कर दिया खेर रविंद्र को पकड़तर डाल दिया गया पाकिस्तान की अंडरग्राउंड जेल में जहां न सूरज की रोशनी थी नहीं चांद की ठंडग थी तो बस गुमनामी कहते हैं कि अगले बारा दिनों तक रविंद्र को उसी बेरक में बिना खाने के रखा गया रविंद्र के लिए जेल की बेरक के उपर से पानी डाला जाता था उतना ही जिसे की वह जीवित रह सके रविंद्र जेल में चाट चाट कर पानी पीते थे बारा दिन बाद रविंद्र को अदालत में पेश किया गया जहां उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई पर पाकिस्तान के कुछ मानवादिकार संस्ताओं ने इस फासी को उम्र केद में तबदिल करवा दिया रविंद्र को बारा दिन तक उस गुप्त कमरे में बंद रखने से रविंद्र को हर्दई की बिमारी हो गई थी जिसका न तो पाकिस्तान की जेल ने इलाज करवाया और नहीं उन्होंने इसका हाल जानना चाहा रविंद्र को अब रोज सुबह से साम खाने में पिटाई भयंकर पिटाई के अलावा कुछ नहीं मिलता इस बीच रविंद्र अपने गर पर खत भी लिखा करता था जो खत आज भी उसके गर पर मोजूद हैं जिसमें रविंद्र लिखा करता था कि मैं कोई दुबई वुबई कमाने नहीं गया मैं जासुसी करने पाकिस्तान गया जहां मुझे बारस सरकार की गलती के कारण दर लिया गया मैं तो बारस सरकार के लिए ही इस पराई मुल्क में आया मैंने उनको कई सारी जानकारिया दी मैंने उनको सन 71 के युद्ध को जीतने में बहुत सहाईता की इंद्रा गांदी ने मुझे बलेक टाइगर की उपादी दी अब मुझे टीबी और हर्दई रोग हो गया है जिसका इलाज इस मुल्क में कही नहीं है मुझे बचा लो मैं बारत की जमीन पर मरना चाहता हूँ रविंद्र के पिता बार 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 बारत के नेताओं से मिलते रहे नेताओं ने इतना ही कहा कि उसने हमारे साथ एगरिमेंट साइन किया है कि पकड़ा गया तो उसकी कोई सहाईता नहीं होगी और हम दुनिया में बारत का नाम खराब नहीं करना चाहते और अन्त में साल 2001 में पाकिस्तान का टोर्चर सहते सहते रविंद्र ने पाकिस्तान की जेल में ही प्राण त्याग दिये बारत सरकार ने रविंद्र का सव लेने से भी इनकार कर दिया दोस्तों पाकिस्तान की नीचता भी गजब है उन लोगों ने रविंद्र का सव कच्रे के साथ जला दिया कहा जाता है कि रविंद्र की मुस्लिम पतनी भी उससे मिलने एक बार जेल आई थी उसने बस यही पूछा क्यों किया मेरे साथ ऐसा रविंद्र का जवाब था मेरे देश के लिए फिर वो उससे मिलने कभी नहीं आई रविंद्र और उस मुसलिम महिला का एक बेटा भी है जो पाकिस्तान में ही रहता है दोस्तो रविंद्र इतना महान रूप बदलू था कि वो पाकिस्तानी फोज में मेजर रहते हुए भी पांच बार अपने परिवार से मिलने बारत आया और ऐसे छुटिया बिताई जैसे कि कोई बारतिय फोजी अपने गर पर छुटिया बिताने आता हो पर कभी पाकिस्तान को उस पर सक नहीं हुआ बस ततकालिन बारत सरकार की एक छोटी सी गलती रविंद्र को ले डूबी अगर वो गलती न होती तो मैं दावे से कहता हूँ आज तक रविंद्र पकड में नहीं आता और भारत को कई सूचनाएं मिलती रहती तो दोस्तो ऐसे महान वीरों के लिए एक लाइक तो बनता है चलिए मैं चलता हूँ इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों तक सेर जरूर करिएगा तो धन्यवाद दोस्तो एक नए वीडियो में फिर मुलाकात होगी धन्यवाद जुड़े रहिए